नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, अभी मैं बनिहाल रेलवे स्टेशन पर हूँ। अभी सुबह के सात बज रहे हैं। दोस्तों, आज हम जा रहे हैं पहलगाम। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप बनिहाल रेलवे स्टेशन से पहलगाम कम से कम खर्चे में घूमकर कैसे वापस आएँ, वो भी दोस्तों एक दिन में तीन सौ रुपये के खर्चे में। इस वीडियो में हर एक छोटी सी छोटी जानकारी मैं आपको देने की कोशिश करूंगा कि आपका आने जाने में कहाँ कितना खर्चा हुआ, पहलगाम घूमने में आपका कितना समय लग सकता है। हर एक छोटी सी छोटी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने की कोशिश करूंगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, बनिहाल रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर दो पर हमारी ट्रेन लग चुकी है। अपने सही टाइम पर सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाएगी आगे के लिए। इस ट्रेन में पूरा जनरल डब्बा होता है। जनरल टिकट आपको रेलवे स्टेशन पर ही मिल जाएगी। पर व्यक्ति दस रुपये की टिकट है अनंतनाग रेलवे स्टेशन तक का, क्योंकि हमें पहलगाम के लिए अनंतनाग रेलवे स्टेशन ही उतरना होगा। मैं ट्रेन में बैठ चुका हूँ, बस हमारी ट्रेन थोड़ी ही देर में यहाँ से निकलने वाली है। हमारी ट्रेन बनिहाल रेलवे स्टेशन से निकल चुकी है अपने सही टाइम पर सात बजकर पंद्रह मिनट पर। बनिहाल से हर एक एक घंटे पर ट्रेनें हैं अनंतनाग रेलवे स्टेशन के लिए। शाम को चार बजकर पचास मिनट पर लास्ट ट्रेन है। सात बजकर बावन मिनट पर इस ट्रेन का टाइम है अनंतनाग रेलवे स्टेशन पहुंचाने का। लगभग चालीस मिनट का समय लगेगा हमें अनंतनाग रेलवे स्टेशन पहुंचने में। बनिहाल रेलवे स्टेशन पार करते ही आपको एक शानदार टनल मिलेगी दोस्तों, बहुत ही लंबी टनल है जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। चालीस मिनट का सफ़र आपका इस ट्रेन में बहुत अच्छा कटने वाला है। यहाँ पर चलने वाली यह ट्रेन कश्मीर के सभी लोकल रेलवे स्टेशन पर रुकती है। ट्रेन में सफ़र के दौरान आपको बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत नज़ारे देखने को मिलेंगे। दोस्तों, हम अनंतनाग रेलवे स्टेशन पहुंच चुके हैं। अपने सही टाइम पर यह ट्रेन सात बजकर बावन मिनट पर यहाँ पहुँची है। यहाँ पर चलने वाली ट्रेनें अपने सही टाइम पर ही चलती हैं। बनिहाल से हम अनंतनाग दस रुपये में पहुँच गए हैं दोस्तों। अब अनंतनाग रेलवे स्टेशन के बाहर से हम पहलगाम के लिए टैक्सी या कैब लेंगे। रेलवे स्टेशन के बाहर से आपको बहुत ही आसानी से पहलगाम के लिए टैक्सी कैब शेयरिंग में मिल जाएंगे। शेयरिंग में डेढ़ सौ रुपये किराया लगा है मेरा पहलगाम तक का। कभी-कभी ऐसा होता है दोस्तों, अनंतनाग रेलवे स्टेशन से डायरेक्ट पहलगाम के लिए टैक्सी या कैब नहीं मिलती है, तब आप अनंतनाग रेलवे स्टेशन से अनंतनाग की मेन मार्केट पहुंच जाएं, वहां से आपको टैक्सी कैब शेयरिंग में पहलगाम के लिए मिल जाएंगी। अनंतनाग रेलवे स्टेशन से अनंतनाग की मेन मार्केट की दूरी लगभग पाँच किलोमीटर होगी। फाइनली हम पहलगाम पहुंच चुके हैं। हमें यहां पहुंचने में लगभग एक घंटा बीस मिनट का समय लगा है।
पहलगाम घूमने के लिए आप यहाँ पर टैक्सी या कैब ना करें, बहुत ही ज़्यादा प्राइस मांगते हैं। आप पैदल पहलगाम की हसीन वादियों को बहुत ही आसानी से घूम सकते हैं। अभी टाइम क्या हो रहा है दोस्तों? अभी टाइम हो रहा है दोस्तों नौ बजकर तीस मिनट हो रहे हैं। बनिहाल से यहाँ पहुँचने में हमें लगभग ढाई घंटे का समय लगा है। बनिहाल से यहाँ तक पहुँचने में हमारा सिर्फ एक सौ साठ रुपये अभी तक खर्च हुआ है। पहलगाम की हसीन वादियों को घूमने में कम से कम चार से पाँच घंटे का समय आपके पास ज़रूर होना चाहिए, तभी आप अच्छे से पहलगाम की हसीन वादियों को देख सकेंगे। पहलगाम कश्मीर का सबसे पॉपुलर टूरिस्ट प्लेस माना जाता है। यहाँ पर दोस्तों खाने पीने का सामान बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली रहता है, इसलिए कोशिश कीजिएगा कि अपने साथ खाने पीने का सामान लाएं। लगभग पाँच घंटे यहाँ पर घूमने के बाद अब मैं वापसी निकलूँगा। लगभग दोपहर के तीन बजे मैं अनंतनाग के लिए यहाँ से वापसी निकल गया। जहाँ पर मुझे टैक्सी वाले ने उतारा था, मुझे वहीं से शेयरिंग टैक्सी मिल गई अनंतनाग के लिए। रेलवे स्टेशन तक के लिए मुझे डायरेक्ट टैक्सी नहीं मिली, अनंतनाग मार्केट तक के लिए मुझे टैक्सी मिली है। पहलगाम से अनंतनाग की दूरी लगभग पचास किलोमीटर के आसपास होगी। पहलगाम से अनंतनाग हम एक घंटे में लगभग पहुंच गए हैं। ये अनंतनाग की मेन मार्केट है। पहलगाम से यहाँ तक का हमारा सौ रुपये किराया लगा है शेयरिंग में। यहाँ पर कुछ समय बिताने के बाद मैं निकल गया अनंतनाग रेलवे स्टेशन के लिए। अनंतनाग रेलवे स्टेशन के लिए आपको शेयरिंग में यहाँ से टैक्सी मिल जाएंगी, जिनमें तीस रुपये किराया है पर व्यक्ति। पंद्रह से बीस मिनट लगेगा आपको अनंतनाग रेलवे स्टेशन पहुँचने में। हम अनंतनाग रेलवे स्टेशन पहुँच गए हैं। अभी पाँच बजकर पंद्रह मिनट हो रहे हैं। ठीक पाँच बजकर चालीस मिनट पर हमारी ट्रेन है बनिहाल के लिए। अनंतनाग रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर हम आ गए हैं। इसी पर दोस्तों हमारी ट्रेन आएगी। यहाँ पर चलने वाली सभी ट्रेनें लोकल ट्रेनें होती हैं। यहाँ से दोस्तों वही सेम किराया है, दस रुपये पर व्यक्ति। अनंतनाग रेलवे स्टेशन से बनिहाल रेलवे स्टेशन तक का हमारी ट्रेन अपने सही टाइम पर यहाँ पर आ चुकी है। ठीक पाँच बजकर चालीस मिनट पर यहाँ से रवाना हो जाएगी। केवल दो मिनट के लिए ही ये ट्रेन अनंतनाग रेलवे स्टेशन पर रुकती है। शाम के छः बजकर तीस मिनट पर इस ट्रेन का टाइम है बनिहाल रेलवे स्टेशन पहुंचाने का। दोस्तों एक बात मैंने आपको वीडियो में बताई नहीं, पहलगाम दोस्तों आप किसी भी मौसम में किसी भी समय घूमने के लिए आ सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा समय रहता है घूमने का गर्मियों के समय में अगर आप आते हैं तो आप मई जून में आएँ, सर्दियों में अगर आप आते हैं तो दिसंबर और जनवरी में आएँ। इन चार महीनों में टूरिस्ट भारी मात्रा में कश्मीर घूमने के लिए आते हैं। वैसे तो आप किसी भी मौसम किसी भी समय यहाँ आ सकते हैं पहलगाम घूमने के लिए, हर मौसम का अपना अलग मज़ा होता है। अगर आपको चारों तरफ बर्फ़ या स्नो देखनी है तो आप दिसंबर और जनवरी के महीने में आएँ।
अगर आपको हर तरफ, चारों तरफ हरियाली ही हरियाली देखनी है तो आप मई और जून के महीने में आएँ। दोस्तों, बस हम थोड़ी ही देर में बनिहाल रेलवे स्टेशन पहुंचने ही वाले हैं। बनिहाल रेलवे स्टेशन हम पहुंच गए हैं। ट्रेन ने हमें अपने सही टाइम पर छः बजकर तीस मिनट पर यहाँ पर उतार दिया था। दोस्तों, हम अच्छे से पहलगाम घूमकर एक दिन में वापस आ गए हैं। केवल तीन सौ रुपये के खर्चे में। कहाँ कितना खर्चा लगा मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। बनिहाल से अनंतनाग दस रुपये, अनंतनाग से पहलगाम डेढ़ सौ रुपये, फिर वापसी में पहलगाम से अनंतनाग मेन मार्केट सौ रुपये लगा, फिर अनंतनाग मेन मार्केट से अनंतनाग रेलवे स्टेशन तक का तीस रुपये लगा, अनंतनाग रेलवे स्टेशन से दस रुपये बनिहाल रेलवे स्टेशन तक का लगा। टोटल तीन सौ रुपये हमारे खर्च हुए हैं आने जाने में। अब दोस्तों, वीडियो को मैं यहीं समाप्त करूंगा। इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन और ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और अपने दो चार दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि वो लोग भी मेरे बताए हुए तरीके से सस्ते में पहलगाम पहुंच सकें। बाय बाय। अब मैं आपको मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।